हेलो फ्रेंज तो आज के इस वीडियो में हम काउंटिंग इंगलिस मतलब यह जो काउंटिंग होती है इसको इंगलिस में वान टू थ्री यह सब का स्पेलिंग हम लिखना बताएंगे बहुत ही असान तरीके से जिससे आपको अधर कोई वीडियो देखनी की जुरत नहीं अगर पूरा देखे तो जरूर समझ में आगी तो चलिए बिना टाइम बेस्ट के स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए एंट तक बने रहीएगा तो फ्रेस देखिए फर्स्ट में है ओन है तो हम रियली बता रहे हैं कि आपको ओन टू टें इतना आपको थोड़ा सा देखे जैसे ओन इतना तक आपको याद करना होगा ओन का स्पेलिंग होता है टू का टी डबलू ओ थी का स्पेलिंग होता है टी एज आर डबली थी एफ ओ यू आर फोर फाइब का होता है एफ आई भी इफाइब 6 का S I X 6 का और 7 का S E V E N 7 8 का E I G H T 8 का स्पेलिंग होता है और 9 का N I N E और 10 का होता है T E N इतना तक आपको याद करना ही पड़ेगा आप आप सोचले इसमें ट्रीक क्या है इसमें तो याद करना पड़ेगा तो पहले ही बोला है एक से दस तक आपको थोरा सा रिवाइच करना पड़ेगा यह तीन वर्ड चार वर्ड का है तो आप असानी से याद कर सकते हो अब द कर देखिए थी का स्पेलिंग जो होता है सेम थोड़ा सा अलग होती ती एच आई आर देखिए अब यहां से 19 तक जो होता है वह आप लिख के लास्ट में क्या लिखेगा टी डवल इन यह जो चार वर्ड है यह सब में आएगा ठीक ना फोड का यहां पर एक खटा दे तो यह एक्षिच लिखिया है चार बचा तो यहां सिंपल सा मिल रहेंगे तो यहां फोरक स्पेलिंग यहां पर लिख देंगे यह चार याद रखियेगा यह सब में आएगा इन थी टक नाइंटें तक हम सब टी डवल इन लिखेंगे और फाइब का सिप इतना है बीच बीच में थोड़ी सी कन्फ्यूजन होती है इसको आप अगर याद रखेगा तो आपको थोड़ी भी प्रोब्लम नहीं होगी यहां पर जैसे मैंने बताया कि फ्रका एक हठा हदी जिए फ्रका च्पिलींग लिखेंगे कर ते pan देंगे थोड़ा सा ut can देंगे क्या है यह है यह फार्षत नैंट को देंगे इत बिर हम यह फिर इपीट करेंगे अब 16 का देखे 16 में एक को अगर हम हटा दीये तो क्या बचा 6 बचा तो यह 6 complain लिखे और यह 4 किया लिखेंगे ती डवल एन तो यह क्या हो गया uploading działाए मतलब 16 हो गया अब 1 क्या है अब किया दिये तो क्या है सेवेण 7 और क्या लिखेंगे यह 4 ती डवल इन 17 ऐसे अब देखें क्या लिखेंगे 8 है तो 8 का स्पेलिंग E I G H T 8 और यहां पर T पहले से ही है तो हम E डवल इन लगा दे रहे क्योंकि T हम यहां पर 1 है ही तो क्या ज़रूरत है तो बारा लिखेंगा इसलिए डवल इन डिरेक्ट लिख सकते हैं पर फ्रेंस आपको 10 तक याद करना पड़ेगा जब आप असाने से लिख सकते हो इतना करने के लिए अगर आप 10 का रिभाइच पर इतना आपको करना पड़ेगा 9 तक क्योंकि इन सब में 9 तक आता है 20 के बार स्पेलिंग क्या होती है चेंज हो जाती है 10 के स्पेलिंग नहीं आती है तो हाडली ये सब तो याद करना ही पड़ेगा पर 1 to 9 को एकदाम अच्छे से याद कर लिजागा जो आगे हर वर्ड हर में कामा मतलब हर वर्ड में कामाता है इसलिए एक से लेकर 9 के स्पेलिंग आपको 100 तक मतलब काउंटिंग का इंगलिस लिखने में काम आएगी अब यहाँ देखिए हटा दिये तो क्या होचा 9 एन आई एन ए और टी डवल एन क्या हो गया 19 हो गया बस इतना अब 20 का स्पेलिंग चेंज हो जाएगा 20 अब क्या करना है इसमें अब आगे देखिए 20 इहाँ से स्टार्ट हो गया तो इसमें क्या बोलेंगे इसको क्या बलते है 21 या क्या बलते है统्वक्ति ट्वथीट्यक्रिक्डव होнь 20 बोल रहे हैं तो इस सब में 20 का स्पेलिंग तो आए गा ही ना क्योंकि हम इसको 20 बोल रहे हैं तो 20 का स्पेल हमारा क्या है T W E N T Y तो 1 से मतलब 21 से 29 तक हम 2020 पहले लिख देंगे ठीक T W E N T Y 20 इन सब में हम लिख देंगे तो फ्रेंट देखिए मैंने यहां तक 20 टेंटी लिख दिया है फिर 30 से यहां 20 से spelling change हो गया वैसे 30 का spelling change हो जाएगा तो देखिए यहां पे अगर हम यह सब हटा दिये क्योंकि इन सब का spelling 20 हम लिख दिये हैं तो अगर इन सब को हटा दिये तो हमारा क्या बचा 1 बचा तो हम simple सा यहां पे 1 का spelling लिख देंगे इसलिए हम बोले हैं कि 1 से लेकर 9 तक क्या spelling आपको हर चीज में कामेंगी मतलब 1 से लेकर 100 तक के spelling लिखने में आपको हर 21 से लेकर 29 तक या 31 से लेकर 49 तक सब चीज में कामाएगी तो अब यहां पे यह हटा दिये तो क्या बचा 2 तो 2 का spelling लिखेंगे यहाँ पर यह दो को हटा दिये तो क्या है थिरी है तो यहाँ पर टी एच आर डवली थिरी का स्पेलिंग लिख दिये अब यहाँ पर हम टू को हटा दिये तो हमारा क्या बचा फोर बचा तो यहाँ पर हम फोर का स्पेलिंग लिख दिये अब यहाँ पर हटा दिये तो यह क् 5 का spelling लिख दिए अब यहाँ पे किसका लिखेंगे 6 का, क्योंकि 6 है अब यहाँ पे हटा दिये तो यह क्या है 7, तो हम यहाँ पे 7 का spelling लिखें, इसको हटा दिये तो क्या बचा है, 8 बचा तो हम यहाँ पे 8 का spelling लिख दिए, यहाँ पे 9 का लिख देंगे ठीक ना अब इतना के बाद हर 30 40 50 60 70 80 90 और 100 इतना का जो spelling होता है वो change होता है बाके बाद बीच में आप वही same लिखना होता है 1 to 9 तक और बीच में जो 30 का अगर यहां से जैसे change होगा देखे 30 THIRTY क्या हुआ 30 का THIRTY ठीक ना तो जैसे मैंने बताया यहां पर इसका 20 आया था तो 20 20 लिख दिया उसके बाद 1 2 3 है तो 3 4 है तो 4 5 है तो 5 6 है तो 6 वैसे ही 30 है तो 31 32 जब लिखेंगे तो 30 30 पूरे में लिख देंगे उसके बाद 1 रहेगा तो 31 तो 1 32 तो 2 33 33 34 तो 4 इस तरीके से लिखेंगे फिलहाल हम 30 तक ही बताया है नेक्स्ट वीडियो में आपको हंड़े तक देखने को मिलेगा तो आई होप आपको समझ में आई होगी वैसे तो आप इतना जानगे तो आप असानी से हंड़े तक लिख सकते हो तो वीडियो कर अच्छी लगते वीडियो पर लाइक कमेंट कर दिजेगा चैनल को सब्सक्काइब कर लिजेगा और हां बेल एकर प्रेस करना नहीं भूलियाग क्योंकि ऐसे इंपोर्टन वीडियो और भी आगे आपको मिलती रहेगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई